हेलो प्रेंट्स मैं हूं ससी आप देख रहे हैं पापा कंस्ट्रक्शन आज बात करते हैं दुनिया की सबसे बेनिफीसियल रीवर वैली प्रोजेक्ट बाकरा नंगल डैम के वारे में दोस्तों 22nd October 1963 को जब आखरा नंगल डैम का उदगाटन किया गया उस समय यह बारत की सबसे उची और सबसे बड़ी डैम थी बाकरा नंगल डैम एक मल्टी पॉपस डैम है मल्टी पॉपस मतलब ऐसा डैम जो दो या दो सदिक पॉपस के लिए बने गया हो पॉपर एक्जामपल वारे स्टोरेज, फ्लड कंट्रोल, पावर जेनरेशन, नेविगेशन, रिक क्रियेशन, थीसन, वाल्ड लैफ इनहांसमेंट वाक्रा नंगल डैम का पॉपस था इरिगेशन और पावर जेनरेशन, जो कि अब वाटर एस्टोरेज के लिए भी यूज़ किया जा रहा है, टूरिजन भी हो रहा है, और अब तो इसमें फिसिंग भी हो रही है एक्चुली वाक्रा और नंगल दो अलग अलग डैम है, जो एक ही प्रोजेक्ट का हिस्सा है वाक्रा डैम हिमाचल प्रदेश के बिलासपूर डिस्ट्रिक के वाक्रा बिलेज के निकट सतलुज नदी पर बनाया गया है, जबकि नंगल डैम वाक्रा डैम से 13 किलो मिटर दूर पंजाब के नंगल मिश्थी थे बाखरा डैम एक concrete gravity डैम है concrete gravity डैम मतलब ऐसा डैम जो concrete या brick machinery इस परकार बनाया गया हो जो अपने weight से ही water pressure को control कर ले है बाखरा नंगल डैम 520 मीटर लंबा, 226 मीटर उच्छा और इसके base का थीकने से 191 मीटर जबकि crest का थीकने से 9.1 मीटर नंगल डैम एक बड़ाज है जो भाखरा डैम से निकलने वाले water को control करने के लिए बनाया गया है बात करते हैं भाखरा नंगल डैम के construction की भारत सरकार की department of irrigation ने यह काम Indian planners and engineers को सौप दिया और इसके architect बने बहादूर कौर्सिन गुपता भाखरा नंगल डैम का design consultant बनाया गया United State Bureau of Reclamation को 1948 में Indian planners and engineers department के द्वारा काम की शुरुवात की गई और सबसे पहले भाखरा कनाल सिस्टम को बनाने का निनने लिया गया 1952 में Mr. M. Hardware Slokum के नित्रित में अमिरिका से construction expert की एक team India आई जिसके बाद construction में काफी तेजी आई और फाइनली 22nd October 1963 को यह project complete हो गया और उस समय इसकी लागत थी 243.28 crore अब बात करते हैं भाखरा नंगल डैम के construction से जुड़े कुछ interesting facts के बारे में दोस्तों भाखरा नंगल डैम के construction में 14 million cubic meter concrete और दूसरे building material का यूज किया गया यह इतना होता है कि उस समय तक संसार में जितनी सरके बनी थी सभी को दुबारा बने जा सकता था इसके construction में 70 million से ज्यादा man days लगे यानि कि अगर single मजदूर काम करता तो उसे 7 crore days लग जाते हैं भाखरा कनाल सिस्टम में 95.2 million cubic meter अर्थ की खुदाई की गई यह इतना होता है कि इंडिया से अमेरिका तक double lane की सरक बनाई जा सकती है अब देखते हैं इस project से इंडिया को क्या benefit हुआ दोस्तों वाकरा नंगल डैम के बन जाने से हर साल 13,00,00 टन food grain जैदा उपजने लगा लगभग 8,00,00,00 cotton cotton की पैदावार बढ़ गई वहीं 1,00,00 टन से ज्यादा oil seeds हर साल उपजने लगा इसके water को store करके पंजाब, हरियाना, राजस्थान समेथ दिल्ली तक कहुँचाया जाता है इससे 1325 मेगावाट electricity generate होता है और पंजाब, हरियाना और राजस्थान के 40,000 square kilometer agricultural land का irrigation होता है tourism का भी अच्छा scope है इसमें facing हो रही है और कहीं न कहीं इससे employment बढ़ी है दोस्तों आपको हमारा ये वीडियो कैसा लगा, हमें comment करके ज़रूर बताइए और अगर अच्छा लगा, तो please like करिए, अपने friends में share करिए और चैनल को subscribe करिए